दोस्तों, देश के वर्तमान समय में एक सत्ताधारी पार्टी ऐसी है जिसे अपनी असफलता को भी सफलता की तरह पेश करने की चुलबुलाहट है, या कहें कि बुलबुलाहट है। भले वो सफलता उतनी बड़ी ना हो, लेकिन इस तरीके से प्रचार प्रसार करना है कि जैसे कौन सा बड़ा तीर मार दिया हो। और इसके साथ ही साथ जब बात आ जाए रोजगार को लेकर के, तो उस पार्टी को, उसके नेताओं को सांप सूंघ जाता है। ऐसा लगता है कि किसी बिल में घुस गए हों। कौन सी है वो पार्टी और कौन से हैं वो नेता, बताएंगे आपको इस वीडियो में। नमस्कार, मैं हूं गिरिराज शर्मा और आप देख रहे हैं Saral Talk. सभी से एक ही अपील है दोस्तों, इस आवाज को सब्सक्राइब कीजिए और इसे सोशल मीडिया के हर प्लेटफॉर्म पर शेयर कीजिए। दोस्तों, वो पार्टी है वर्तमान समय की bjp पार्टी, यानी कि केंद्र की मोदी सरकार। राज्यों में अगर हम बात करें, जहां पर भी bjp की सरकार है, उसका अगर हम चरित्र की बात करें तो इसी तरीके से नजर आता है कि अपनी असफलता को भी सफलता की तरह पेश करना। बात कर लें हम महा वैक्सीनेशन अभियान की। महा वैक्सीनेशन अभियान के तहत एक दिन में लगभग छियासी लाख वैक्सीन लगाई गई। अगर इसकी तुलना पल्स पोलियो अभियान से की जाए दोस्तों, तो महा वैक्सीनेशन अभियान एक करोड़ के आंकड़े को भी नहीं छू पाया, जबकि पल्स पोलियो अभियान के तहत एक दिन में सत्रह करोड़ बच्चों को दवाई पिलाई गई थी पोलियो की। जहां सोशल मीडिया पर लोग शुरुआत से ही इसकी तुलना पल्स पोलियो अभियान से कर रहे थे, तो अब यहां पर भी तुलना की जाए। जिस तरीके से मीडिया में प्रचार प्रसार किया गया, डंका बजाया गया, एक करोड़ का आंकड़ा भी नहीं छू पाया महा वैक्सीनेशन अभियान। हालांकि मध्य प्रदेश ने अच्छा प्रदर्शन किया इस पूरे उसमें, और मध्य प्रदेश पहले पायदान पर रहा। शिवराज सिंह चौहान जी ने इसके लिए ट्वीट भी किया, कह रहे हैं कि ये तो केवल शुरुआत है, अभी तो हमें आगे और भी काम करना है। साथ ही साथ मोदी जी का भी धन्यवाद दे रहे हैं। वो कह रहे हैं मोदी जी ने हमें मुफ्त में डोज दे दिए, क्यों नहीं देंगे भाई? मोदी जी किस लिए आए थे? क्या पैसे से देने के लिए आए थे क्या? तो इसमें धन्यवाद ज्ञापित करने की क्या आवश्यकता है। साथ ही साथ वो कह रहे हैं कि प्रदेश की आठ करोड़ की जनता भी आपको धन्यवाद दे रही है। क्या उन्होंने जनता से पूछा? क्या जनता में सर्वे किया कि जनता धन्यवाद देना चाहती है, नहीं देना चाहती? जनता तो रोजगार से इतनी परेशान है, हो सकता है इसीलिए आपने नहीं पूछा, अपनी तरफ से धन्यवाद ज्ञापित कर दिया, चाहे भले जनता ने धन्यवाद दिया हो या न दिया हो। अब यहां पर एक सवाल है कि महा वैक्सीनेशन अभियान जो चल रहा है, क्या इसके पीछे अपने गुनाहों को छुपाना चाहती है सरकार? जिस तरीके से कालाबाजारी हुई, चालीस चालीस हजार में इंजेक्शन खरीदा, ऑक्सीजन के बेड नहीं थे, लोग लाइनों में लगे थे, क्या ये गुनाह इनके कम हो जाएंगे इस वैक्सीन के अभियान से? दोस्तों, आप क्या सोचते हैं, क्या इसकी वजह से गुनाह कम हो जाने चाहिए? जिन नेताओं ने, चाहे वो किसी भी दल के हों, कांग्रेस, bjp, बसपा, सपा, इंजेक्शन की दलाली की, इंजेक्शन बेचे, जिस तरीके से आप लोगों ने भी खबरें देखी होंगी, नेता भी इन्वॉल्व थे, नेता के जो रिलेटिव्स थे वो इन्वॉल्व थे इसके अंदर, तो क्या इनके गुनाहों की माफी मिल जाएगी इसके आधार पर?
वो अधिकारी जिन्होंने अच्छा काम नहीं किया उस कोरोना के काल में, क्या इस तरीके से योजनाएं ला करके या इसको प्रचार प्रसारित करके अपने उन गुनाहों को माफ करना चाहते हैं? क्या उन्हें माफी मिलनी चाहिए? इसके लिए सबसे बड़ा सवाल है। दूसरा सवाल है कि mp के CM Shivraj सिंह चौहान हैशटैग लगा रहे हैं ट्विटर पर, हैशटैग mp महा वैक्सीनेशन अभियान। महा शब्द से नीचे बात ही नहीं कर रहे, तो क्या महारोजगार अभियान चला पाएंगे? क्या आपके अंदर इतना साहस है कि आप महारोजगार अभियान चला पाएं और मध्य प्रदेश को रोजगार के क्षेत्र में नंबर वन ला पाएं? क्या आप इसके बाद धन्यवाद ज्ञापित करेंगे नरेंद्र मोदी जी को ट्विटर पर कि mp महारोजगार अभियान के तहत जो है पूरे देश में प्रथम स्थान पर आया? इसके लिए मैं नरेंद्र मोदी जी को धन्यवाद ज्ञापित करता हूं कि उन्होंने इतने रोजगार के अवसर मुहैया कराए। क्या ऐसा दृश्य मध्य प्रदेश की जनता या देश की जनता देख पाएगी? अगर नहीं देख पाएगी तो इसके लिए किसे जिम्मेदार ठहराया जाए? आखिर रोजगार अभियान के नाम पर सभी नेताओं को सांप क्यों सूंघ जाता है? आप सत्ता में आए क्यों थे? उस ऑफिस की हवा खाने के लिए आपको जनता ने बिठाया, सफेद टॉवल वाली कुर्सी पे जो है बैठने के लिए बिठाया, या कुछ काम धाम करने के लिए बिठाया? यह सबसे बड़ा सवाल है। अगर आप जनता को रोजगार नहीं दे सकते हैं तो क्या आप जनता को पेट्रोल एक सौ छह रुपये लीटर, एक सौ पाँच, डीजल सौ रुपये लीटर महंगाई देने के लिए आए थे? अगर इसलिए आए थे तो आपको क्या अधिकार था दो हज़ार चौदह के पहले ये बातें करने का कि डीजल इतना महंगा, पेट्रोल इतना महंगा, ये चीज़ इतनी महंगी? किस मुंह से आप कह रहे थे सरकार से? अब आप अपनी बुजदिली छिपाने के लिए तरह-तरह के तथ्य देते हैं। पेट्रोलियम मंत्री जो धर्मेंद्र प्रधान है वो अजीब तरीके की बातें करते हैं। उनके रीजन तो ऐसे हैं कि वो खुद भी अगर सुन लें तो शायद बेहोशी आ जाए उनको, धर्मेंद्र प्रधान जी को। तो क्या ये किस तरीके से आप जनता को महामूर्ख बनाने का प्रयास कर रहे हैं? लेकिन जनता महामूर्ख नहीं बन रही है, वो समझ रही है कि किस तरीके से सत्ताधारी दल उन्हें महामूर्ख बनाने का प्रयास कर रहे हैं। लेकिन युवा इस बात को बहुत अच्छे तरीके से समझ रहा है कि उसके रोजगार की कहीं पर बात नहीं हो रही। क्या शिवराज सिंह चौहान युवाओं को रोजगार दे पाएंगे? mp police की भर्ती दे पाएंगे? चयनित शिक्षकों को समय पर उनकी ज्वाइनिंग दे पाएंगे? नई भर्तियां निकल पाएंगी या ये पुरानी भर्तियों का झुंझुना आगे दो हज़ार तेईस-चौबीस तक चलेगा? ये सबसे बड़ा सवाल है। दोस्तों, इस पूरे वीडियो पर आपकी क्या राय है? क्या महा वैक्सीनेशन अभियान की तरह महारोजगार अभियान भी चलना चाहिए? इसके बारे में आप क्या सोचते हो? क्या शिवराज सिंह चौहान महारोजगार अभियान चला पाएंगे? मोदी जी महारोजगार अभियान चला पाएंगे या फिर इसी तरीके से खामोश बैठे रहेंगे, चुपचाप बैठे रहेंगे? आप ट्वीट पर ट्वीट करते रहिए, कोई जवाब नहीं मिलेगा। कमेंट में जरूर बताइए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को हर जगह शेयर कीजिए। अगले वीडियो में आपसे फिर होगी मुलाकात, तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाजत। नमस्कार।